ED की चार्जशीट में Yes Bank को लेकर सवाल उठ रहे हैं। क्या है पूरा मामला, डिटेल लेकर हमारे सहयोगी तरुण शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तरुण, जरा बताइए, सवालों के घेरे में आई है Yes Bank, तो क्या सवाल उठाए जा रहे हैं और क्या एक्शन होता हुआ दिख रहा है?
बिल्कुल, मैं बताना चाहूंगा कि Yes Bank एक बार फिर सवालों के घेरे में है और इस बार उनके पांच बड़े ऑफिसर्स जो पहले Yes Bank में काम कर चुके हैं और एक ऑफिसर है उन पे ED की चार्जशीट हुई है। ये मामला था गौतम 40 अमृत शेरगिल मार्ग, जो दिल्ली की एक बहुत पॉश एरिया के अंदर बंगलो था जो राणा कपूर ने खरीदा था, और उसमें ये देखा गया कि किस तरीके से उस पूरी ट्रांजैक्शन को किया गया। पहले लोन आईसीआईसीआई बैंक, डीसीबी बैंक से था, उस लोन को चुकाने के लिए Yes Bank ने ही पैसे दिए और बाद में ब्लिस अबोर्ड ने बंगलों को खरीदा। ब्लिस अबोर्ड राणा कपूर की वाइफ बिंदु कपूर की कंपनी थी। अब बात यह है कि लोन अप्रूव कैसे हुआ, इस पे सवाल ED की चार्जशीट में खड़े हुए हैं और पांच बड़े जो ऑफिसर्स हैं, चाहे वो आशीष अग्रवाल हो, संजय पालवे हो, पराग गोराशेखर हो, इनका नाम इस चार्जशीट में है। और इस पे ये सवाल है कि लोन अप्रूव किया क्योंकि एक एमसीसी की बैठक के अंदर ये लोन अप्रूव किया गया था। और एक सवाल यहाँ पे एक और खड़ा होता है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या कर रहे थे जब तक ED ने इस पे चार्जशीट नहीं करी या जब तक Yes Bank का पूरा स्कैम ब्रेकआउट नहीं हुआ तब तक।
ओके, चलिए तरुण के ऑडियो में कुछ, ओके तरुण, हाँ तरुण अपनी बात पूरी करिए।
उम्मीद की अब मेरे को लगता है आ, आ, आने वाले समय में जो बड़ा एक्शन होगा वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पे होगा, क्योंकि उन के शैम ट्रांजैक्शन Yes Bank में देखने को मिले।
ओके।